आज मैंने बनाया बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली रेस्पी तो चलिए सुरू करते हैं, रात में ही हमने दो कटोरी चावल और उड़त का दाल एक कटोरी भीगा दिया था सुबर उसको अच्छे से धुल के पीस लिया राचे में तेल लगा के वेटर को उसमें डाल के धक के पैस पर उलट पलट पका लिया उसके बाद एक कड़ाई में तेल डाल थोड़ा सा राई, जीरा, अद्रक हरी मिर्च, करी पत्ता, सिम्ला मिर्च, गाजर, ब्रॉकली, मिक्स करके धग दिया उसके बाद उसमें टोमाटर डाल के थोड़ा सा पानी डाल और चाट मसाला थोड़ा धनिया पॉर्डर, थोड़ा सा पनीर और उसके बाद जो इडली बनाई थी मैंने उसको डाल दिया थोड़ा सा महीगी मसाला नमक डाल के मिक्स कर दिया अच्छे से उसके बाद थोड़ा सा कदुकस दिया हुए नारियल थोड़ा सा हैरा धनिया और थोड़ा सा सफेद तील उसमें डाल के मेरे कहने पे आप एक बार जरूर ट्राय करें सभी को बहुत ही पसंद आएगी इसको बना के आप सफर में भी ले जा सकते हैं